हम सभी ने थ्री इडिट सुन देखी है और उसमें एक डायलॉग है बाकी के इडिट का क्या हुआ? क्या उन्हें वे यहाँ छोड़ देखी है? तो उस फिल्म का एक डायलॉग हमें से कई लोग अच्छे से समझते हैं वो है जब फ्रेंड फेल होता है तो दुख होता है जब फ्रेंड टॉप करता है तो और ज़्यादा दुख होता है और… मेरा प्रश्न ये है कि क्या ऐसा मैसूस करना ठीक है और अगर नहीं तो आप उस भावना को आज के दौर में कैसे छोड़ सकते हैं? दिखिये, क्या आपने चार्ल्स डाविन के बारे में सुना है? इंसानी विकास नाम की एक चीज होती है और कोई नहीं कहता कि विकास पूरा हो गया है आज कुछ नियूरो साइंटिस्ट कह रहे हैं कि आपके और चिंपैंजी के डियने में बस एक दशमलव दो तीन प्रतिशत का फर्क है एक दशमलव दो तीन प्रतिशत बहुत बड़ा फर्क नहीं है, है न? तो विकास की समस्या है अगर आप खुद को अपने हाथों में नहीं लेते तो आप बहुत आसानी से एक दशमलव दो तीन प्रतिशत पीछे चले जाएंगे अब वो क्या था? मैं वो वाक्य दोहरा नहीं सकता पर अगर आपका दोस्त सफल होता है तो आप उदास हो जाते हैं अगर वो बहुत सफल होता है तो आप बहुत उदास हो जाते हैं तो आपने खुद को ऐसा बना लिया है कि जो भी हो, आप खुश नहीं हो सकते आप खुद को हराने के लिए तयार हैं चाहे जो हो जाए आप खुश नहीं होंगे अगर आप मेरी बात समझना चाहते हैं, तो बैंगलूरू की एक मुख्य सड़क पर खड़े हो जाईए गरीबों को छोड़ दें, जो सड़क किनारे चीज़ें बेचते हैं, उन्हें छोड़ दें सिर्फ BMW, Mercedes वेगर, जो भी बैंगलूरू में मौझूद हों, सिर्फ सपनों की कारों को देखें, क्योंकि आप में से कई लोगों के भी ऐसे सपने होंगे बस उन लोगों को देखें, आपको लगता है, उनमें आनन्द फूट रहा है, ये कारें चला कर, नहीं, अगर वो चोरी की कार हो, सिर्फ तभी खुशी नजर आती है वरना, नहीं, तो सफलता से उन्हें कोई खुशी नहीं मिली है, वे असफल हों तो हर हाल में दुखी होंगे क्योंकि जीने का तरीका ही ऐसा है, ऐसे जीया जाए, तो ये किसी भी तरह काम नहीं करेगा क्योंकि ये आपके बारे में भी नहीं है, हमेशा किसी और के बारे में है, बात कभी आपकी नहीं होती सरल चीज ये है, देखिए अगर आपकी खुशी, उदासी, आनंद और दुख आपके आसपास की कोई चीज या व्यक्तिते करता है तो आपके खुश होने के संभावना बहुत कम है हाँ या न? क्या ये सच है कि इनसानी अनुभव अंदर पैदा होता है? हलो? हलो, मैं आप सभी से पूछ रहा हूँ क्या ये सच है कि इनसानी अनुभव, आनन्द या दुख, पीड़ा या पर्मानन्द, पागलपन या समझदारी सभी अंदर पैदा होते हैं? अगर आप मैनेजर हैं, अगर आप मैनेजर बनने वाले हैं, तो कम से कम जो अंदर होता है, वो आपके अनुसार होना चाहिए? जैसी हम चाहते हैं, दुनिया आपके अनुसार नहीं चल रही, कम से कम इसे आपके अनुसार चलना चाहिए, वरना ये कैसी मैनेजमेंट है? यहां सिर्फ एक वेक्टी है, वहां हजारों हैं, वो शायद आपकी न सुने, उनकी अपनी चीज़ें हैं, लेकिन यहां सिर्फ एक है, कम से कम यहां वो होना चाहिए जो आप चाहते हैं, अगर जो आप चाहें वो हो जाए, तो आप खुद को आनंद में रखेंगे या अगर आप चुन पाते तो आप आनंद में रहते या दुखी? आनंद में, बिल्कुल. जब ऐसा नहीं होता, तब ये सारी समस्याएं आती हैं. काम हो जाता है, तो परिशानी, काम नहीं होता, तो परिशानी. इस अंस्था में सीट मिलती है, तो परिशानी. अगर आप यहां स अगल जाते समय दूसरों से आगे भी होना है, हर चीज आपके बारे में कभी नहीं होती, हमेशा किसी और चीज के बारे में होती है, बाहरी स्थिती बदलती रहती है, ये लोग आज ऐसे हैं, पर कल पता नहीं क्या बोलेंगे? कल सुबह पता नहीं, वे क्या बोलेंगे अगर आपके होने का तरीका ये सब ही लोग तै करते हैं तो आप उलच जाएंगे, ये बात तै है जब आप इस तरह उलच जाएं देखिए, आप खुद को दोस्त कहते हैं वे फेल होते हैं, तो आप दुखी होते हैं वे पास होते हैं, तो आप और दुखी होते हैं ऐसी स्थिती में हमें दोस्त शब्द का इस्तमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए मुकाबला है, मैं सुविकार करता हूँ दोस्ती नहीं है, है ना? अगर आपका दोस्त सफल होता है, तो क्या आपको बहुत खुश नहीं होना चाहिए? अगर दोस्ती सची हो तो, दोस्ती के बाद छोड़ दीजे, इस समस्या का मुक्खे कारण है कि हमने इस इनसानी मशीन को अपने हाथों में नहीं लिया है ये वैसे नहीं चल रही है, जैसा हम चाहते है क्या ये सच है, कि आपका शरीर अभी इस धर्ती पर सबसे अच्छी केमिकल फैक्ट्री है? ये सच है, ये धर्ती की सबसे जटिल और गूड केमिकल फैक्ट्री है प्रश्ण सिर्फ यही है कि आप एक अच्छे CEO हैं या बुरे CEO क्योंकि आप अच्छे CEO हैं तो आप आनंद की केमिक्ट्री बनाएंगे बुरे CEO हैं तो ये सब होगा आपका उद्योग वैसे चलना चाहिए जैसा आप चाहते हैं कम से कम ये छोटा सा उद्योग